Zahind students, इस video में एक बार हम लोग देखेंगे एक बहुत ही important phrasal verb ठीक है, एक बहुत ही important phrasal verb जो हमारे runs related होगा ठीक है, runs related जितने भी दिकिये phrasal verb है वो हम लोग इस video में देखने वाले हैं ठीक है तो आईए हम लोग स्टार्ट करते हैं और फर्स्ट है हमारा रन से रिलेटेड बाबू रन इंटू जो आपके CGL एक्जाम में भी एक कोशन पुछा गया है 2013 में 2013 में रन इंटू का मतलब क्या होता है रन इंटू का मतलब होता है बाबू कम एक्रोस आप लोग इसका नाम सुने होंगे कम एक्रोस अचानक किसी से मिलना ठीक है कम एक्रोस का मतलब क्या होता है अचानक किसी से मिलना to meet someone by chance to meet someone या something by chance ये भी लिख सकते है to meet someone या something by chance यानि किसी से अचानक मिलना ठीक है तो रन इंटू का मतलब एक तो मतलब हो गया कम एक्रोस और कम एक्रोस का मतलब बाबू क्या होता है अचानक किसी से मिलना जैसे यदि हम एक्जामपल लिखे ठीक है देखे एक्जामपल हम लिख रहे है हम बोले वाइल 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 क्रोसिंग दे रोड वाइल क्रोसिंग दे रोड ठीक है आई रैन इंटू कैटरीना आई रैन इंटू कैटरीना तो वाइल क्रोसिंग दे रोड ठीक है रोड क्रोसिंग करने के दौरान यहां रैन इंटू का मतलब क्या हो जाएगा आई रैन इंटू क्या होता है रैन इंटू क्या होता है कम एक्रोस या वाइल क्रोसिंग दे रोड या वाइल गोईल तो मार्केट आई मेट माइल ओल फ्रेंट वीकन अल्सों से लाइक देट क्या होता है फ्ली का मतलब क्या होता है इसकेप भी कर सकते है इसकेप या फ्ली का मतलब क्या होता है भाग जाना कभी कभी क्या होता है कि फ्ली के साथ अवे लगा कर देता है फ्ली अवे गलत हो जाएगा बाबू ठीक है फ्ली अवे लिखना हमारा क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा फ्ली के साथ हम वेकन यूज नहीं कर सकते बट रन अवे हमारा क्या होता है एक हमारा फ्रेजल भर्व होता है जिसका मतलब क्या होता है फ्ली का मतलब क्या होता है वाग जाना इसकेप का भी मतलब क्या हो जाता है वह वाग जाना खीक है जैसे देखिए अगर हम बो ठीक है न बाबू? मतलब जैसे ही पुलिस को देखा चोर क्या हुआ? भाग गया यानि रन अवे का मतलब क्या हुआ? फ्ली या इसकेप हुआ अई होप की क्लियर हो रहा होगा? दोनों का मतलब होता है भाग जाना यहां हिंदी भी आप देख सकते हैं इसका हिंदी लिख लिजिएगा नोटबूक में ठीक है? और रन इंटू का मतलब क्या हो गया? किसी से अचानक मिलना अई होप की क्लियर हो रहा होगा ठीक है? इसका मतलब होता है क्या? भाग जाना नेक्स्ट है थर्ड हमारा बाबू रन इंटू अचा रन इंटू तो देख लिए रन थर्ड हमारा है थर्ड यहां देखिए थर्ड फिर से लिखा गया है रन इंटू ठीक रन इंटू तो हम लोग समझी लिए ठीक है? यहां देखिए रन डाउन है यह भी हमारा क्या है? ब का मतब क्या समझेगा वीक यानि कमजोर जैसे हमने बोला जैसे एक्जाम्पल से देखिए समझते हैं आफ्टर प्रोलॉंग ठीक है इलनेश आफ्टर प्रोलॉंग इलनेश ठीक है ही अपियरड ही अपियरड ही अपियरड रैन दाउन ठीक है न बाबू अपियरड रैन डाउन आफ्टर प्रोलॉंग illness, prolong का मतलब होता है लंबी बिमारी ठीक है न, लंबी लंबा होता है, prolong का मतलब after prolonged illness, लंबी बिमारी के बाद कारण he appeared ran down, वो कैसा दिख रहा है ran down, ran down का मतलब क्या होता है weak कहिए, कमजोर कहिए ठीक है न बाबू, यानि weak या कमजोर हो जाएगा, ठीक है next देखिए, ये बहुत ज़्यादा important है run over, आप सुनते हों कि माल लिजे, कोई कार बगारा run over कर गया, run over का मतलब क्या होता है, run over मिन्स होता है crush, crush का मतलब क्या होता है कुचल देना, ठीक है कुचल देना ठीक है ना, जैसे हमने एक example लिखे, example से ज़्यादा बहतर समझ में हैगा, हम बोले he was he was ठीक है, run over ran over by speeding car ठीक है, he was ran over, ठीक है by speeding car, उसे कुचला गया, ठीक है, passive में है ठीक है ना, किसके द्वारा ये speeding car के द्वारा कहने का मतलब, यहाँ ran over का मतलब क्या हो गया ये verb 3 दिया हुआ है run, ran इसका verb 2 और verb 3 होता है ठीक है, तो ran over का यहाँ मतलब क्या हो गया बाबू crush हो गया, यानि कुचल देना हो गया I hope कि clear हो गया होगा आइए, और आगे हम लोग देखते है और कुछ important next हमारा है बाबू अब देख सकते हैं next हमारा है, देखे run out का मतलब होता है, एक run out cricket में भी होता है, बट ये run out का मतलब बाबू समझेंगे, इसका मतलब होता है shortage, इसका मतलब shortage में क्या होता है, कमी किसी भी चीज का माले, ये shortage कैसे होता है कमी हो गया, ठीक है जैसे बहुत सारी example हो सकते हैं तो आप ध्यान रखिएगा, कि run out का मतलब क्या होता है shortage होता है, anything किसी भी चीज का कमी, ठीक है next है देखिए 7, run off OAA, run off का मतलब होता है कोई चीज लेकर भाग जाना यानि to run away to run away थोड़ा सा समझेगा, इसमें difference है कोई चीज लेकर क्या करना भाग जाना, ठीक है ना लेकर भाग जाना किसी भी चीज को ठीक, जैसे हमने यहाँ लिखा example इसका देखिए, थोड़ा सा समझते है अच्छा है, ठीक है देखिए he ran off he ran off with his mastery mastery mastery's money ठीक है ना, mastery का मतलब क्या होता है ठीक है, he ran off ran off का मतलब क्या होता है भाग जाना, कोई चीज लेकर भाग जाना लिख लिजे हिंदी, लेकर भाग जाना लेकर भाग जाना, कोई चीज he ran off with his mastery money, ठीक है ना, mastery money लेकर क्या हुआ, भाग गया, फरार हो गया यानि run off का मतलब यह हुआ and next बावव हमारा ran through, ठीक है run through है, थोड़ा सा इस पर ध्यान दिजिएगा, run through का मतलब होता है, सरसरी निगाह डालना, मतलब किसी भी चीज को क्या करना, rehearse quickly, rehearse काने का मतलब क्या उसको revision quickly, किसी भी चीज को देखना, मतलब सरसरी निगाह से देखना, जैसे example से देखिए example से अच्छा समझ में आएगा जैसे हम बोले please run through please run through the whole chapter the whole chapter before the exam before the exam मतलब exam से पहले क्या कर लो अपने पूरे चैप्टर को क्या कर लो please, ठीक है run through run through का मतलब क्या होता है ध्यान से देख लेना ठीक है सरसरी निगाह से देख लेना यानि to rehearse quickly rehearse एक वर्ड होता है ठीक है quickly rehearse quickly इसको हम लोग बोलेंगे ठीक है मतलब revision करना सरसरी निगाह से देख लेना I hope कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा बहुत पसंद दया होगा क्योंकि हमने बहुत सारे phrasal भर अभी कराद दिये है और भी आगे आपके लिए बहुत सारे लाएंगे चलिए फिर आज के लिए बस इतना